Welcome guys, तो आपको फिर से स्वागत है एक नई क्लास के साथ, और जिसमें आज हम बात करने वाले हैं हॉर्टिकल्चर से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को, जो कि याद रखिएगा आपकी वेजिटेबल और फल, ठीक है, दोनों से लिए गए हैं। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। एक बार वीडियो को पूरा ज़रूर देख लेना, जिससे कि आपके सभी डाउट यहाँ पर क्लियर हो जाएंगे। वैसे यहाँ पर आपको ज़रूरत नहीं है आंसर देने की, बस आप एक बार क्वेश्चंस को देख लीजिए कि कैसे क्वेश्चंस आपको याद करने हैं, ठीक है। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है कि पाइनसेट किस सब्जी की किस्म होती है, तो यहाँ पर याद रखिएगा ऑप्शंस आपके सामने दे रखे हैं, अगर आपको कोई दिक्कत आ रही है तो आप यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। तो पाइनसेट किसकी वेराइटी होती है, याद रखिएगा ये होती है खीरे की होती है। अगर हम बात करते हैं याद रखिएगा फूल गोभी में रिसिनेस जो दैहिक विकार होता है, दैहिक विकार का मतलब होता है एक फिजिकल डिसऑर्डर, ठीक है। दैहिक विकार का मतलब क्या होता है, फिजिकल डिसऑर्डर। तो अगर हम बात करते हैं रिसिनेस दैहिक विकार का कारण क्या होता है, तो इसके कारण मुख्यतः सभी होते हैं। मतलब जैसे कि देखा जाए तो जो रिसिनेस जो प्रॉब्लम होती है फूल गोभी में, ये आनुवांशिक कारक भी हो सकता है, कोई अधिक टेम्परेचर हो जाए उसके कारण भी हो सकता है, या फिर हम ऐसी कोई कंडीशन है जिसमें हम नाइट्रोजन का अधिक प्रयोग कर देंगे तो उस कंडीशन में भी ये हो सकता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बात करते हैं, जिसमें आपको पूछा गया है कि रेफिडोपाल्पा फोविकोलिस जो याद रखिएगा जो कीट है, ठीक है, याद रखिएगा एक मुख्य कीट होता है, किसका होता है, याद रखिएगा कुकुरबिट्स का होता है, ठीक है। याद रखिएगा काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको डायरेक्ट पूछा जा सकता है कि जो रेफिडोपल्पा फेविकोलिस जो कीट होता है ये किस वर्ग मतलब किस प्रकार की सब्जियों को सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचाता है, तो आप क्या याद रखोगे, याद रखिएगा कि रेफिडोपल्पा फोविकोलिस कुकुरबिट्स, जिसे हम कुष्मांड कुल के नाम से भी जानते हैं, तो इनको ये सर्वाधिक नुकसान पहुंचाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात कर लेते हैं, जिसमें आपको पूछा गया है कि फूलगोभी की इम्प्रूव्ड जापानीज किस्म को किस देश से प्रस्तावित किया गया था, मतलब यहाँ पर जो लाया गया था ये किस देश से लाया गया था, तो ये लाया गया था याद रखिएगा इजराइल से। इजराइल से बहुत सारे मेथड यहाँ पर लाए गए, जैसे कि सिंचाई विधि में अगर हम बात करें तो ड्रिप सिंचाई हुआ, तो ड्रिप को कहाँ से लाया गया था, याद रखिए इजराइल से ही लाया गया था, उसको भी याद रखिएगा, वो भी क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछ लिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर बात करेंगे, यहाँ पर याद रखिए आपको पूछा गया है कि जो पूसा चेत की प्रकार की जो मूली की अधिक से अधिक उपज प्राप्त करने के लिए बुआई की जाती है। अब यहाँ पर याद रखिए फर्स्ट क्वेश्चन तो आपको यही पूछ लेता है कि जो पूसा चेत की है ये किसकी वेराइटी होती है, तो आपको क्या याद रखनी है, याद रखिए मूली की वेराइटी होती है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये बनता है कि पूसा चेत की किसकी वेराइटी होती है, याद रखिए मूली की वेराइटी होती है, जिससे क्या होता है अधिक से अधिक हम उत्पादन ले सकते हैं। लेकिन अगर आपको पूछ लिया जाए कि इसकी सोविंग कब करेंगे जिससे कि इससे हाईएस्ट प्रोडक्शन हम ले सके, तो इसकी बुआई हम करेंगे याद रखिए जुलाई से अगस्त के मध्य, ठीक है, याद रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर बात कर लेते हैं, जिसमें आपको पूछा गया है कि सामान्यतः अगर हम बात करें यहाँ पर याद रखिए एक विशेषता आपको पूछी गई थी कि अधिक से अधिक उत्पादन लेने के लिए हम किस समय उसकी बुआई करेंगे, याद रखिए वो करेंगे हम जुलाई से अगस्त के मध्य। और अगर आपसे पूछा जाए तो सामान्यतः याद रखिएगा जो पूसा चेतकी है इसकी जो सोविंग हम करते हैं वो कब करते हैं, तो सामान्य देखा जाए तो इसकी जो सोविंग करते हैं ये करते हैं मार्च से अप्रैल के मध्य। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पर पूछा गया आपको कि एलोवेरा का प्रवर्धन किससे किया जाता है, तो याद रखिए एलोवेरा। ठीक है, एलोवेरा आप सभी जानते होंगे एलोवेरा को, तो जिसका एलोवेरा जिसका प्रयोग हम क्या करते हैं स्किन वगैरह के लिए यूज़ करते हैं। ठीक है, कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स में भी इनका प्रयोग किया जाता है एलोवेरा का। चलिए इसका यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया था कि जो प्रोपेजेशन होता है किससे होता है, तो ये होता है सकर्स के द्वारा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात कर लेते हैं जिसमें आपको पूछा गया कि पुदीने की औसत टन पर हेक्टेयर उपज कितनी होती है। ठीक है, यील्ड के बारे में आपको पूछा गया है, तो यील्ड की अगर हम बात करेंगे पुदीने की तो आप इसे देख भी सकते हो 10 से 12 टन पर हेक्टेयर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करते हैं कि स्टीविया पौधे के कौन से भाग से आर्थिक उत्पाद प्राप्त करते हैं। याद रखिए यहाँ पर क्या पूछा है, स्टीविया। ये क्वेश्चन भी याद रखिए आपको पता होना चाहिए कि स्टीविया पौधे का कौन सा भाग हम यूज़ करते हैं, तो वो याद रखिए आप पत्तियाँ हम यूज़ करते हैं। ठीक है, मतलब कोई उपभोग हम करते हैं तो वो कौन सा पार्ट करते हैं, पत्तियों को करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया है जिंजर मतलब अदरक। अदरक का जो प्रवर्धन किया जाता है ये किससे किया जाता है, तो आप सभी को पता होगा, याद रखिए प्रकंद के द्वारा किया जाता है। जो जिंजर होता है, जो अदरक होती है, तो अदरक का जो प्रोपेजेशन किया जाता है या फिर जो नया प्लांट तैयार किया जाता है वो किससे तैयार किया जाता है, प्रकंद से तैयार किया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बात कर लेते हैं कि मेहंदी का प्रवर्धन किससे किया जाता है, तो आप यहाँ पर देख सकते हो बीज द्वारा और कलम के द्वारा, मतलब ये दोनों मेथड इसमें यूज़ किया जाता है, बीज और कलम। ठीक है, मेहंदी का जो प्रवर्धन है ये बीज और कलम दोनों से हम कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके सिलेबस में भी है कि गाजर के सबसे घातक रोग का नाम क्या होता है। सबसे घातक रोग का नाम क्या होता है, तो वो होता है याद रखिए गलन रोग। यहाँ पर देख सकते हो इसकी एक आपको विशेषता दी गई है कि बैक्टीरियल सॉफ्ट रोट, जिसका रोग कारक क्या होता है, Erwinia carotovora is a common disease of carrot both in the field and storage. मतलब यहाँ पर क्या बोला गया है कि यहाँ एक ऐसी डिजीज है जो क्या करती है, खेत में तो नुकसान पहुँचाती ही है, लेकिन इसके साथ साथ जब हम इसका भंडारण करते हैं तब भी ये क्या करती है, याद रखिए गाजर को नुकसान पहुंचाती है। इसलिए याद रखिए एक इसकी मुख्य बीमारी होती है, कौन सी, गलन रोग। किसकी होती है, गाजर की होती है। क्यों? क्योंकि ये खेत के अलावा जब हम इसे स्टोर करते हैं वहाँ पर भी ये डैमेज करती है, नुकसान पहुँचाती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बात कर लेते हैं जिसमें आपको पूछा गया है कि पूसा नवीन किसकी वैरायटी होती है, तो याद रखिए पूसा नवीन की जब भी बात की जाए तो ये होती है याद रखिए लौकी की, मतलब लौकी को हम बोलते हैं इंग्लिश में बोटल गार्ड। क्या बोलते हैं, बोटल गार्ड। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बात करेंगे जिसमें आपको पूछा गया है कि सब्जी उत्पादन में भारत का विश्व में दूसरा स्थान है, फिर भी परिरक्षण होता है सिर्फ, याद रखिएगा अगर आपको ये पूछा आता है कि जो फल व सब्जियों का जो परिरक्षण किया जाता है मात्र और मात्र याद रखिएगा दो पॉइंट दो परसेंट किया जाता है। कितना किया जाता है? मात्र और मात्र दो पॉइंट दो परसेंट किया जाता है। तो ऑप्शन आप यहाँ पर देख सकते हो, याद रखिएगा केवल दो परसेंट। ठीक है, याद रखिएगा, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर बात कर लेते हैं कि प्याज और लहसुन का राष्ट्रीय अनुसंधान केंद्र मतलब N R C O C स्थित कहाँ पर है? तो ये स्थिति याद रखिएगा नागपुर महाराष्ट्र में स्थित है। वैसे देखा जाए तो नासिक महाराष्ट्र में है, लेकिन यहाँ पर ऑप्शन में आपको नासिक तो देखने को मिल नहीं रहा, तो यहाँ पर याद रखिएगा नागपुर महाराष्ट्र। टिप्पणी यहाँ पर आप देख सकते हो कि उन्नीस सौ चौरानवे में नासिक में हेडक्वार्टर बना, परंतु बाद में उन्नीस सौ अट्ठानवे में राजगुरु नगर पुणे शिफ्ट कर दिया गया। दो हज़ार आठ में इसे केंद्र से निदेशालय में अपग्रेड किया गया। अब इसका नाम प्याज और लहसुन अनुसंधान निदेशालय रखा गया है। यहाँ पर थोड़ा सा डाउट हो रहा है कि पुणे में नहीं है, वैसे ये नासिक में है, नासिक महाराष्ट्र में। ठीक है, आप इसे एक बार चेकआउट कर ले, यहाँ पर थोड़ा सा रॉन्ग दे रखा है, नासिक या नागपुर। ठीक है, दोनों में से आप एक बार चेकआउट कर लेना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर बात करेंगे, जिसमें आपको पूछा गया कि भिंडी की, भिंडी जिसे बोलते हैं हम लेडी फिंगर या फिर ओकरा हम बोलते हैं, ठीक है, तो उसी के बारे में यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है कि भिंडी की ग्रीष्म ऋतु की फसल की बुआई का उचित समय कौन सा होता है। तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं समय, तो वो होता है याद रखिए फरवरी से मार्च। नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर बात करते हैं, जिसमें आपको पूछा गया है कि पूसा बेदाना किस सब्जी की किस्म होती है, तो ये होती है याद रखिए वाटरमेलन या तरबूज की होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर बात करेंगे कि सामान्यतः सब्जियों को किसकी उपस्थिति के कारण संरक्षात्मक भोजन मतलब प्रोटेक्टिव फूड कहते हैं। अब यहाँ पर याद रखिएगा क्या पूछा गया है कि सब्जियों को हम प्रोटेक्टिव फूड क्यों बोलते हैं, ऐसा क्या रीज़न है इसमें। तो याद रखिए इसमें विटामिन्स या फिर जो खनिज लवण है इनकी अधिकता के कारण ही हम क्या बोलते हैं, प्रोटेक्टिव फूड बोलते हैं। दोबारा से समझ लीजिए कि फल या सब्जियों को हम प्रोटेक्टिव फूड क्यों बोलते हैं, क्यों? क्योंकि इसमें याद रखिए विटामिन के साथ साथ खनिज लवण की मात्रा भी अच्छी मात्रा में पाई जाती है, इसलिए हम इन्हें प्रोटेक्टिव फूड बोलते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करते हैं कि सब्जियाँ अच्छी स्रोत होती है, तो आप सभी को पता होगा कि याद रखिए खनिज लवणों की। अभी हमने बात की कि इन्हें प्रोटेक्टिव फूड क्यों बोलते हैं, क्यों इनमें याद रखिए विटामिन और खनिज लवण दोनों की अधिकता पाई जाती है, इसलिए हम इन्हें प्रोटेक्टिव फूड बोलते हैं। और सब्जियां अच्छे स्रोत किसकी होती है, खनिज लवणों की होती है। किसकी होती है, खनिज लवणों की होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बात करेंगे कि कद्दू वर्गीय सब्जियों की नदी के किनारे की जाने वाली खेती क्या कहलाती है, तो उसे हम बोलते हैं दायरा खेती।
आपने जैसे कि देखा होगा, सामान्यतः गाय जो कुम्हार वगैरह जाति होती है वो करती है, वैसे सामान्यतः कोई भी कर सकता है, ठीक है, उसमें कोई रोक टोक तो है नहीं। नदी के किनारे क्या करते हैं, जैसे कि मान लीजिए कोई खरबूजा हुआ, तरबूज हुआ, तो इनकी हम खेती कर लेते हैं। तो ये जो खेती हम करते हैं इसको किस नाम से जाना जाता है? दायरा खेती के नाम से जाना जाता है। किस नाम से जाना जाता है? दायरा खेती के नाम से जाना जाता है, ठीक है। याद रखिएगा ये क्वेश्चन भी आपको ऑलरेडी एग्जाम में पूछा जा चुका है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात कर लेते हैं, जिसमें आपको पूछा गया है कि फास्फोरस का अच्छा स्रोत होता है। तो फास्फोरस का जो अच्छा स्रोत होता है वो होती है, याद रखिएगा, बादाम। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे कि नर्सरी के स्थान का ढलान प्रतिशत कितना होता है। तो याद रखिए ये होना चाहिए एक से पाँच परसेंट, इससे अधिक नहीं होना चाहिए, ठीक है। ना तो याद रखिए बिल्कुल समतल होना चाहिए, ना ही ज़्यादा ढलान युक्त नहीं होना चाहिए। क्यों? क्योंकि याद रखिए अगर मान लीजिए आपने बिल्कुल समतल रख दिया नर्सरी को, तो ऐसी कोई कंडीशन है, मान लीजिए ज़्यादा बरसात हो गई तो क्या होगा कि ज़्यादा बरसात होने के कारण जो पानी होता है बरसात का वो यहाँ पर एकत्रित हो जाएगा। लेकिन हमें एकत्रित तो करना नहीं है, तो इसलिए हम क्या करेंगे, याद रखिए जब भी हम नर्सरी तैयार करते हैं थोड़ी सी ढलान रखते हैं, ताकि अगर मान लीजिए ऐसी कोई स्थिति आती है जब कोई बरसात हो जाती है तो उसका पानी आसानी से बहकर नर्सरी से बाहर चला जाए, ठीक है। इसलिए ढलान ज़रूरी है और कितनी, एक से पाँच परसेंट की समथिंग आप रख सकते हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे, जिसमें आपको पूछा गया है पूरक पौधा, जिसे हम याद रखिए फिलर प्लांट के नाम से जानते हैं, इसके रूप में कौन कौन से फल वृक्ष उपयुक्त है। तो आप सभी को बताया था, याद रखिएगा केले और पपीता और फालसा। याद रखिएगा ये जितने भी फल है ये सभी क्या है, फिलर प्लांट है, ठीक है। पूरक पौधा आपने देखा होगा, पूरक विधि। अब पूरक विधि क्या होती है, पूरक विधि डायग्राम देख लीजिए। अब आपको याद आ गया होगा कि यहाँ पर एक पौधा, यहाँ पर एक पौधा, यहाँ पर एक पौधा, यहाँ पर एक पौधा, और जो बीच में जो पौधा लगाया जाता है इसी को बोला जाता है फिलर पौधा, मतलब फिलर प्लांट बोला जाता है। और इसके रूप में मुख्यतः याद रखिए केले को लिया जाता है, पपीता को लिया जाता है और फालसा को लिया जाता है। केला, पपीता या फालसा को फिलर प्लांट के रूप में प्रयोग किया जाता है। आप यहाँ पर देख सकते हो इसकी एक व्याख्या आपको दे रखी है कि मुख्य बगीचे में वर्गाकार प्रणाली में हर वर्ष के बीच, याद रखिएगा हर वर्ग के बीच एक पूरक पौधा जल्दी फल देने वाला लगाया जाता है ताकि अतिरिक्त आय का प्रबंध हो सके। मतलब इस लाइन का मतलब ये है कि अभी हमने डायग्राम देखा कि एक अतिरिक्त प्लांट हम लगाते हैं। क्यों लगाते हैं? ताकि मान लीजिए ये जो हमारे मेन पौधे हैं, चार चारों साइड लगे हुए हैं, इनसे जब तक कोई आय हमें प्राप्त नहीं होती है तब तक हम क्या करेंगे, ये जो फिलर प्लांट है, मतलब जो बीज का प्लांट है, इससे हमें आय प्राप्त हो जाए, ठीक है, हमारी इनकम है वो बनी रहे। तो इसलिए हम क्या करते हैं, फिलर प्लांट का यहाँ पर यूज़ कर देते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे, जिसमें आपको पूछा गया है कि क्लिस्टोगेमी किसमें पाई जाती है। तो याद रखिएगा क्लिस्टोगेमी की अगर हम बात करेंगे तो ये पाई जाती है अंगूर में।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करते हैं। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है कि ब्लोसम एंड रोट व्याधि प्रभावित करती है, किसको करती है? याद रखिए तरबूज को करती है। अब यहाँ पर याद रखिए तरबूज के अलावा टमाटर हुआ, बैंगन हुआ, को फलों को भी ये प्रभावित करती है। और ब्लोसम एंड रोट याद रखिए कैल्शियम की कमी के कारण होती है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, याद रखिएगा। वैसे सबसे ज़्यादा बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि ब्लोसम एंड रोट जो व्याधि है ये किसको प्रभावित करती है? सबसे ज़्यादा याद रखिएगा टमाटर को प्रभावित करती है। लेकिन अगर आपको कुकुरबिट्स में पूछ लिया जाए तो याद रखिएगा ये आपको ये ध्यान रखना है कि जो तरबूज है ना इसको भी ये प्रभावित करती है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है कि तरबूज फल को भी ये प्रभावित करती है। इसके अलावा टमाटर हुआ, बैंगन हुआ, इन सभी फलों को ये प्रभावित करती है। क्या? ब्लॉसम एंड रोट। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे कि किसके प्रति स्थानीय संगरोधन मतलब डोमेस्टिक क्वारंटाइन अपनाई जाती है। तो याद रखिए इन दोनों डिजीज़ को कंट्रोल करने के लिए हम क्या करते हैं, क्वारंटाइन की विधि को हम प्रयोग करते हैं। जैसे कि मान लीजिए गोल्डन निमेटोड हुआ जो कि किसमें होता है, आलू में होता है। वार्ट डिजीज हुआ जो कि भी याद रखिएगा आलू में होती है, मतलब आलू की एक तो वार्ट रोग और एक होती है याद रखिएगा गोल्डन निमेटोड। इन दोनों के नियंत्रण के लिए हम क्या करेंगे, याद रखिएगा क्वारंटाइन विधि का प्रयोग करेंगे। ठीक है, अब क्वारंटाइन होता क्या है? क्वारंटाइन तो आप अच्छे खासे समझ गए होंगे कोरोना काल में कि क्वारंटाइन का मतलब होता है अगर मान लीजिए कोई रोगग्रस्त है तो उसको हम अलग रखते थे ताकि वो रोग फैले नहीं, ठीक है, और वो जो संक्रमण है वो ख़त्म हो जाए या फिर उसका जो प्रभाव है वो निष्क्रिय हो जाए, इसलिए हम क्या कर देते हैं, क्वारंटाइन कर देते हैं। ठीक है, तो उसी के बारे में यहाँ पर आपको बात की गई है। यहाँ पर आप एक संक्षिप्त देख सकते हो कि देश में सुनहरा सूत्रकृमि आलू के लिए स्थानीय संगरोधन तमिलनाडु में एवं आलू की मस्सा मतलब वार्ट व्याधि के लिए स्थानीय संगरोध दार्जिलिंग पश्चिम बंगाल में अपनाया जाता है। अब याद रखिए यहाँ पर क्वारंटाइन का मतलब होता है कि मान लीजिए यहाँ पर इंपोर्ट और एक्सपोर्ट किया जाता है। क्या किया जाता है यहाँ पर याद रखिए आयात और निर्यात किया जाता है। देशों के मध्य क्या जाता है, जैसे कि मान लीजिए भारत से कोई ऐसी चीज़ है जो कि कहाँ जा रही है, विदेशों में जा रही है, और विदेशों की कुछ चीज़ें यहाँ पर भी आ रही है। ठीक है, हम बात कर रहे हैं याद रखिएगा सब्जियों की या फिर फलों की बात कर रहे हैं। तो याद रखिए जब भी अगर मान लीजिए हमें यहाँ पर से एक्सपोर्ट करना है या इंपोर्ट करना है तो सबसे पहले क्या होता है कि वहाँ पर एक संस्था होती है, उसके द्वारा उसकी जांच की जाती है कि क्या ये सही है, जो हम मंगा रहे हैं प्रोडक्ट, क्या ये सही है, कोई व्याधि से ग्रस्त तो नहीं है, क्या इनमें कोई रोग तो नहीं है। तो इसकी पहचान पहले की जाती है। अगर वो सही पाया जाता है तो अच्छी बात है, उसको जाने दो। अगर कुछ उसमें मिस्टेक पाई जाती है या फिर कोई रोगग्रस्त पाया जाता है तो क्या क्या ऐसा याद रखिए जो प्रोडक्ट है उसको वापस भेज दिया जाता है या फिर उसे डिस्ट्रॉय कर दिया जाता है, मतलब ख़त्म कर दिया जाता है। ठीक है, तो यही कार्य होता है क्वारंटाइन का।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर बात करेंगे, जिसमें आपको पूछा गया है कि आनुवंशिक बौनापन दूर करने के लिए हार्मोन प्रयोग किया जाता है, तो वो कौन सा होता है? याद रखिएगा कि बौनेपन को दूर करने के लिए हम यूज़ करते हैं जिब्रेलिक अम्ल। किसका प्रयोग करते हैं? याद रखिएगा जी ए थ्री मतलब जिब्रेलिक अम्ल का हम प्रयोग करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर बात करेंगे, जिसमें आपको पूछा गया है कि फ्रूट फ्लाई कीट का प्रकोप किस में होता है? तो याद रखिएगा फल मक्खी की अगर हम बात करेंगे तो ये आम में भी होता है, अमरूद में भी होता है और बेर में भी होता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? उपयुक्त सभी। लेकिन याद रखिएगा जो सामान्यतः आपको क्वेश्चन पूछा जाता है वो बेर से संबंधित पूछा जाता है, ठीक है। बेर से संबंधित आपको पूछा जाता है सामान्यतः है, तो बेर का मुख्य कीट कौन सा होता है? याद रखिएगा फ्रूट फ्लाई होता है। इसका विशेष तौर पर ध्यान रखना है। इसके साथ साथ आप ये भी याद रख सकते हो कि आम को भी नुकसान पहुंचाता है, अमरूद को भी ये नुकसान पहुंचाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे कि सौंफ किस कुल का है, तो आप सभी को पता ही होगा ये तो कि अम्बेलिफेरिया एपिएसी, क्योंकि दोनों ही नाम एक होते हैं इसलिए याद रखिएगा सौंफ किस कुल का पौधा होता है, अम्बेलिफेरिया एपिएसी। दोबारा से देख लीजिए कि अम्बेलिफेरी को ही एपीएससी के नाम से जानते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे जी सी फोर किसकी किस्म होती है, तो ये होती है याद रखिएगा जीरे की होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे कि कौन सी फसलों में पोटास का बहुत कम उपयोग किया जाता है, तो याद रखिएगा जो मसाले वाली जो भी फसलें होती है, ठीक है, किसके बारे में पूछा गया है, पोटास का कम प्रयोग किसमें किया जाता है, तो याद रखिएगा जो मसाले वाली जो भी क्रॉप होती है उनमें हम क्या करते हैं, पोटेशियम का न के बराबर या फिर कम मात्रा में इसका प्रयोग हम करते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे जिसमें आपको पूछा गया है कि मेथी में राइजोबियम की कौन सी प्रजाति का काम में लेते हैं। मतलब याद रखिए हम जो ट्रीटमेंट करते हैं, हम याद रखिए जो सीड का ट्रीटमेंट करते हैं वो हम यूज़ करते हैं एफ आर आई मेथड, मतलब फंजीसाइड, इंसेक्टिसाइड और राइजोबियम। तो यहाँ पर पूछा गया कि जो राइजोबियम जो प्रजाति आप यूज़ करते हो वो कौन सी यूज़ करते हो, तो यहाँ पर याद रखिएगा अगर आपको पूछा जाता है मेथी के लिए तो मेथी के लिए हम यूज़ करते हैं याद रखिएगा मेलीलोटाई, राइजोबियम मेलीलोटाई जो प्रजाति है इसी के द्वारा हम क्या करते हैं याद रखिएगा कि जो मेथी के बीज है उनको हम ट्रीटमेंट करते हैं, ठीक है, याद रहेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात कर लेते हैं जिसमें आपको पूछा गया है कि खदरावी किस फसल की किस्म होती है। अब यहाँ पर याद रखिएगा काफ़ी अच्छा क्वेश्चन ये, तो यहाँ पर याद रखिए ये बरसीम की भी होती है और खजूर की भी होती है। याद रखिएगा खदरावी जो वेराइटी होती है कि बरसीम की भी होती है और खजूर की भी ये वेराइटी होती है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बात करेंगे कि टमाटर केचप में टीएसएस की लगभग कितनी परसेंट मात्रा होती है, तो याद रखिए टमाटर केचप की यहाँ पर बात कर रहे हैं तो ट्वेंटी फाइव परसेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन की पूछा गया है कि टमाटर के उत्पादों के परिरक्षित करने के लिए किस परिरक्षक का काम में लेते हैं, तो याद रखिएगा टमाटर के जब भी बात की जाए परिरक्षण की तो टमाटर को परिरक्षण करने के लिए या फिर टमाटर का जो सॉस होता है या फिर केचप होता है इसको परिरक्षण करने के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं, याद रखिएगा काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, सोडियम बेंजोएट का प्रयोग करते हैं। किसका प्रयोग करते हैं, सोडियम बेंजोएट का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया है कि डायमंड बेकमोथ कीट किस फसल का होता है, तो याद रखिएगा सबसे ज़्यादा ये जो डायमंड बेथमोथ होता है ये होता है कोल फसल का।
कोल क्रॉप्स होती है, याद रखिए, उनका ही ये सबसे हानिकारक कीट होता है। कौन सा होता है? डीबीएम, मतलब डायमंड बेक मोथ होता है। और कोल फसल में मुख्यतः कौन कौन सी आती है, जैसे कि पत्ता गोभी हुआ, फूल गोभी हुआ, गांठ गोभी हुआ, ब्रुसल्स स्प्राउट हुआ, ब्रोकोली हुआ, तो ये सभी क्या आते हैं, याद रखिए कोल फसल में आती है, इसलिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पत्ता गोभी। नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करते हैं कि भारत में खजूर के फल परिपक्वता की किस अवस्था पर तोड़े जाते हैं। यहाँ पर आपको एक स्पष्ट दिया गया है कि भारत में कब तोड़ा जाता है, तो याद रखिएगा भारत में जो तोड़ा जाता है ये तोड़ा जाता है डोका अवस्था पर। खजूर को जो तोड़ा जाता है या फिर जो हार्वेस्ट किया जाता है भारत में, तो ये क्या जाता है? डोका या खलल अवस्था पर। किस अवस्था पर? डोका या खलल अवस्था पर। क्यों? इसका रीज़न भी यहाँ पर आप देख सकते हो कि भारत में खजूर के फल डोका या खलल अवस्था पर तोड़े जाते हैं, क्योंकि बाद में वर्षा हो जाने के कारण खजूर के फलों की पिंड अवस्था नहीं बन पाती है और फल वर्षा से खराब हो जाते हैं। इसलिए हम क्या करते हैं, याद देखिए, इनको पूर्ण परिपक्व नहीं होने देते, बल्कि क्या करते हैं, डोका अवस्था पर ही हम इसे तोड़ लेते हैं। क्यों? क्योंकि रीज़न आपको पता चल चुका है। क्योंकि याद देखिए, अगर मान लीजिए हम पिंड अवस्था तक इसको तोड़ते नहीं हैं या फिर हार्वेस्ट नहीं करते हैं, तो क्या होता है कि बरसात आ जाती है और बरसात होने के कारण क्या हो जाता है, फल ख़राब हो जाएंगे, मतलब हमारी जो प्रोडक्शन है वो ख़त्म हो जाएगा। इसलिए प्रोडक्शन से लॉस को बचाने के लिए हम क्या करते हैं, इसको हम पहले ही तोड़ लेते हैं। कब? डोका या खलल अवस्था पर खजूर की हम तोड़ाई कर लेते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर बात कर लेते हैं, जिसमें आपको पूछा गया है कि अच्छी जेली बनाने हेतु अम्ल की मात्रा कितनी होती है या फिर कितनी आवश्यक होती है, तो याद रखिए एक परसेंट। ठीक है, यहाँ पर याद रखिए एक परसेंट से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। जेली की बात कर रहे हैं, चाहे आपको पैक्टिन ही पूछा है या फिर अम्ल, पैक्टिन या अम्ल दोनों की मात्रा आप एक परसेंट ले सकते हो, इससे ज़्यादा नहीं। ठीक है, पैक्टिन की मात्रा है तो पैक्टिन के आधार पर ही याद रखिए जेली में क्या करते हैं, चीनी की मात्रा हम मिलाते हैं। ये क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है कि जेली में जो किसकी मात्रा, चीनी की मात्रा होती है, किसके आधार पर मिलाई जाती है, याद रखिए पेक्टिन की मात्रा के आधार पर मिलाई जाती है। और अगर हम बात करते हैं जैम, तो जैम में याद रखिएगा जो अम्लता होती है, फलों की जो अम्लता होती है उसके आधार पर हम चीनी मिलाते हैं। दोबारा से सुन लीजिए, जेली की बात करेंगे तो जेली में याद रखिएगा जो चीनी हम मिलाएंगे ये पेक्टिन की मात्रा के अकॉर्डिंग। और अगर हम बात करेंगे जैम, तो जैम में क्या होता है याद रखिएगा कि जो फलों की जो अम्लता होती है उसके आधार पर हम चीनी की मात्रा मिलाते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के यहाँ पर बात करेंगे और आज हम हंड्रेड क्वेश्चंस को ही यहाँ पर क्लियर करेंगे, इसके बाद में नेक्स्ट क्लास में सोल्व करेंगे। ठीक है, तो आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है कि पपेन में, मतलब पपीते में पपेन प्राप्त किया जा सकता है, मतलब जो पपेन प्राप्त किया जाता है ये किससे प्राप्त किया जाता है, तो आपको पता होगा कि याद रखिए जो पपीता होता है इसके कच्चे फलों से, पपीता के कच्चे फलों से क्या प्राप्त किया जाता है, पपेन। और पपेन का प्रयोग याद रखिए पेट से संबंधित रोगों के निदान के लिए किया जाता है। इसके साथ साथ याद रखिए अगर आपको कोई वेराइटी पूछता है तो आपको याद रखना है सी ओ फाइव।
कौन सी वेराइटी है जिससे सबसे ज़्यादा पपेन प्राप्त किया जा सकता है? तो वो होती है याद रखिए सी ओ फाइव। ठीक है, इस क्वेश्चन को भी आप नोट डाउन कर लीजिएगा। तो I think आपको क्लास पसंद आई होगी। तो अगर आपको क्लास पसंद आई है तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब बिल्कुल कर देना, ताकि आपको फ्यूचर में आने वाली सभी क्लासेस अवेलेबल मिल जाए। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय बाय।